पब्लिक टीवी आपकी आवाद जो वाड हमारे छूट गए हैं जिनके हम खुद नहीं जा पाए हैं आज हम उनके साथ सारे जन संपर्क करके पूरा मुझे लगता है कि आश्वस्त हैं सब जोगे भारी समर्थन मिल रहा है हमने स्कूलों से कैमपेंग, कॉलेजों से कैमपेंग शुरू किया हुआ है और भारी उत्सा यहां देखने को मिल रहा है लगाता साथ संपर्क में लगे हुए हैं और संगठन के पतदिकारी लगाता परची बाटने का कारे कर रहे हैं मैं चार तारिक के लिए अपील करना चाहूँगी महानगर वासियों से कि भारी से भारी वोटों से भाष्र प्रत्याची श्रीविनोद अगरवाल जी को चिता है अपना आशिरवाद दें और जिस सरीके से कर योगी आदितेनाच जी ने हमारे मुख्य मंत्री जी ने जो रैली दी है वो एक संदेश मुझे लगता है कि पूरी महानगर की जनता को मिल चुका है और जनता ने भी ठान लिया है कि इस बार हमारी भारती जनता पार्टी की सरकारियां बनेगी भारती जनता पार्टी टिपल इंजन की सरकार का दावाई ने कर रही है बनेगी भी और जब सब तरफ कमल का फूल खिलेगा और लोगों में भारी जोश है एक एधियासी जीत होगी हमारी भारती जनता पार्टी की आप भी देख रहे होंगे चारों तरफ कमल का फूल का फूल का शोर है, सभी कारे करता है, एक जुटो कर कारे कर रहे हैं, गली महलों में सब तरफ चुना परचार चल रहा है और एलिया भी लग ऊ रही है, आज शाम को चार वजे चुना परचार ठम जाएगा, उसके बाद भी बावजूद भी लोगों में बहुत जोश है कि किस तरह से रणीती बनाए कि अपना एक दिन भी खतम ना करें तो पर्चियां बढ़ चुकी हैं बस्ते लग चुके हैं हर तरफ जोशी जोश है हर्शो उल्लास है यह हमारा जो लोग तंत्र का सबसे बड़ा उस्तव है बहुत ही जोशोड से मनाया जा रहा है मेरी सब नगरवासियों से अपील है सबका साथ सबका विकास को देखते हुए माने प्रिधानमंती नेरिन मोजी जी का साथ दीजिए बारते जनता पार्टी का साथ दीजिए कमल के फूल का साथ दीजिए माने बिनो दगरवाल जी को पुना मेयर बनाईए और बार्ट 42 से हम देर्वेन पाल जी के बार्ट में हैं तो उनको भी कमल के फूल पर बोड़ते कर उन्हें भी बारी मतों से जिताईए पब्लिक टीवी आपकी आवाद